हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। तो आज मैं आप लोगों को memory card लगा के दिखाऊंगा गाइस मेरे Samsung A fourteen five G phone में, ठीक है गाइस। तो अगर आप लोगों को मेमोरी को लगाना नहीं आता है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास एक अमेज़न बेसिक्स का memory card है गाइस। इसका अगर आप लोगों ने अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं देखा हो तो मेरे चैनल में जाके आप लोग देख सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया memory card है गाइस, इसको आप लोग ले सकते हैं। टू फिफ्टी सिक्स जी बी का memory card है। तो इसको आज हम मेरे Samsung A fourteen five G में लगा के आप लोगों को दिखाएंगे, ठीक है गाइस। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मेमोरी को लगाने के लिए यहाँ पर सबसे पहले जो है आप लोगों को सिम ट्रे को निकाल लेना है, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर मैं अपने फ़ोन के सिम ट्रे को निकाल लेता हूँ। यहाँ पर आप लोगों को पिन को घुसा देना है और आपका जो सिम ट्रे है वो निकल जाएगा। देख सकते हैं सिम ट्रे निकल गया है। तो अभी सिम ट्रे को जो है आप लोगों को खींच लेना है। खींचने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एक memory card का ट्रे है और एक दो sim card का ट्रे है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। तो अभी जो है हम इस मेमोरी बॉक्स memory card को निकाल लेते हैं यहाँ पर से। तो यहाँ पर मैं अपना memory card को निकाल लेता हूँ और आप लोगों को लगा के भी दिखा देता हूँ। तो ये जो memory card है बहुत ही अच्छा है गाइस। अमेज़न बेसिक्स बहुत अच्छा ब्रांड है, मैं भी यूज़ कर रहा हूँ अमेज़न बेसिक्स का memory card. उसके बाद टीवी, उसके बाद स्टैंड, बहुत सारे चीज़ है मेरे पास। आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके का memory card बॉक्स में आता है। तो इसको हम निकाल लेते हैं। निकालने के बाद आपको आप सिखाएंगे गाइस कि कैसे आप लोग अपने फ़ोन में memory card को लगा सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हैं सिम ट्रे में एक memory card का भी ऑप्शन रहता है। तो यहाँ पर से इसको ऐसे करके लगा देना है। इसको अच्छी तरीके से आप लोग ऐसे करके पूरा एकदम अच्छी तरीके से लगा दीजिएगा इस। लगाने के बाद यहाँ पर से ऐसे पकड़ के इसको फिर से जैसे निकाले थे आप लोगों ने, इसे फिर से ऐसे ही ऐसे करके डाल दीजिए। देख सकते हैं यहाँ पर मैंने यहाँ पर देख सकते वो जा नहीं रहा है, तो हम अच्छी तरीके से इसको लगाएंगे। अभी देख सकते हैं मेरा जो memory card है वो लग गया है। तो अभी हम चेक करेंगे गाइस कि जो memory card हमने लगाया है वो यहाँ पर शो हुआ है कि नहीं। और हम memory card को देखेंगे गाइस कि to fifty six G B यहाँ पर लिखा हुआ है और हमको कितना जी बी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम फाइल मैनेजर पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर देख सकते हैं to fifty six G B है, लेकिन यहाँ पर to thirty three G B ही देखने को मिल रहा है हम लोगों को। यहाँ पर शो हो रहा है, आप लोग देख सकते हो।
Two thirty three G B, ठीक है गाइस। तो आप लोगों को two fifty six G B से अगर टू थर्टी थ्री हम माइनस कर देंगे, two fifty six minus two thirty three, तो यहाँ पर तेईस जी बी हमको कम देखने को मिल रहा है, ठीक है गाइस, क्योंकि तेईस जी बी वो memory card ले ही लेता है गाइस। तो यही है गाइस मेमोरी कैसे आप लोग लगा सकते हो, हमने ये सिखा दिया और इसको जो है हम लोगों ने दिखा दिया कि कितना जी बी आप लोगों को स्टोरेज मिलेगा। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।